तो हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल SMII पे। दोस्तों, इस चैनल में हम आपके लिए लेटेस्ट investment ideas लेके आते हैं और आपको नए नए स्टॉक्स में निवेश की राय भी देते हैं। जैसे कि हमने आपको बोला है कि stock market में वॉलेटिलिटी होती है, रिस्क भी होती है, इसलिए हम आपको यही राय देते हैं कि आप लॉन्ग टर्म के लिए investment करें और शॉर्ट टर्म की investment से बचें, ट्रेडिंग से बचें, क्योंकि शॉर्ट टर्म में रिस्क भी होता है। यदि आपको एक स्टॉक में अच्छा प्रॉफिट हो गया है तो दूसरे में आपको लॉस होने के भी चांसेस रहते हैं, तो इससे आपके जो ओवरऑल प्रॉफिट है वो आपको जो है अच्छा नहीं मिल पाएगा। तो इसलिए आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर बने। यदि आपने कंपाउंडिंग का पूरा पूरा फ़ायदा लेना है तो आपको फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स जो हैं वो ढूंढने होंगे और उनमें investment करनी होगी फॉर द लॉन्ग टर्म। तो आज भी हम बात करेंगे एक स्मॉल कैप कंपनी की, और आप देख सकते हो फ्राइडे के दिन इस स्टॉक में 0.14% की तेज़ी हुई है और ये जो स्टॉक है सेवेंटी फोर रुपीज़ पे क्लोज हुआ है। तो बहुत ही रेंज बाउंड काम इस स्टॉक में आपको देखने को मिला है ऑन द फ्राइडे. तो इसके चार्ट का डिटेल में एनालिसिस करेंगे, इसकी पास्ट परफॉर्मेंस चेक करेंगे, सपोर्ट लेवल और इसके रेजिस्टेंस लेवल भी देखेंगे और इसके फाइनेंशियल ग्रोथ पैटर्न को भी स्टडी करेंगे, इसके फंडामेंटल भी जानेंगे, सारे डिटेल एक एक करके हम चेक करेंगे। लेकिन एंड तक आप हमारे वीडियो को ध्यान से सुन लीजिएगा, कोई भी पॉइंट मिस मत करिएगा। लेकिन यदि आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो पहले आप सब्सक्राइब का बटन जरूर प्रेस कर दें, इससे आपको हमारे आने वाले वीडियोस का जो नोटिफिकेशन है वो मिल जाएगा। आपको आज की हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक बटन भी जरूर प्रेस कर दीजिएगा। सो आइए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले इस कंपनी का चार्ट पैटर्न ही एनालिसिस कर लेते हैं। तो यदि इस स्टॉक की लास्ट फाइव डे की पैटर्न देखें तो यहाँ पे आपको 8.66% की रैली जो है वो देखने को मिल जाएगी और क्लियरली इस स्टॉक में आपको लास्ट फाइव डेज में वन डायरेक्शनल जो है मोमेंटम देखने को मिल जाएगा, पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिल जाएगा और इसमें 8.66% की रैली लास्ट फाइव डेज में हो चुकी है। बहुत ही बढ़िया पॉजिटिव अप ट्रेंड इसमें देखने को मिल गया है। और यदि लास्ट वन मंथ का पैटर्न देखें तो यहाँ पे भी इस स्टॉक में अच्छी रैली देखने को मिली है और इस स्टॉक में 10.53% की जो रैली है वो देखने को मिली है। जो इसका लोअर सपोर्ट लेवल निकल कर आ रहा है आप देख सकते हो वो 67 के अराउंड निकल कर आ रहा है और अब इस स्टॉक ने बहुत ही बढ़िया मोमेंटम जो है वो शो किया हुआ है। आइए इसका थोड़ा लॉन्ग टर्म का सिक्स मंथ का पैटर्न देख लेते हैं। तो यहाँ पे आपको बहुत ही बड़ा रेंज बाउंड काम देखने को मिलेगा। 60 से लेके 80 के बीच में ही इस स्टॉक में आपको कारोबार होता दिख रहा है और इसका जो अपर रेजिस्टेंस लेवल है वो 80 के अराउंड ही निकल कर आ रहा है और जो लोअर इसका सपोर्ट लेवल है वो 60 के अराउंड ही बन रहा है। तो इन्हीं लेवल्स के बीच में इस स्टॉक में आपको जो है वो रेंज देखने को मिल जाएगी। तो लास्ट सिक्स मंथ में इस स्टॉक में सिक्स परसेंट के अराउंड आपको करेक्शन भी देखने को मिल जाएगी। लेकिन आजकल इस स्टॉक में बढ़िया मोमेंटम देखने को मिल रहा है। यदि ईयर टिल डेट का डाटा देखें तो यहाँ पे भी आपको बढ़िया मोमेंटम देखने को मिलेगा और 59 परसेंट के बढ़िया रिटर्न्स देखने को मिलेंगे। पहले इसमें कंसोलिडेशन हुई थी, फिर सडन राइज इस स्टॉक में आपको देखने को मिल गया था और ये जो स्टॉक है आप देख सकते हो 80 के को क्रॉस कर गया था। तो वो जैसे हमने आपको बताया है, ये जो स्टॉक है इसका रेजिस्टेंस लेवल है वो 80 का है। 80 के ऊपर ज़्यादा देर ये टिक नहीं पा रहा है, फिर इसमें आपको जो है वो कंसोलिडेशन देखने को मिल जाती है। तो इसी तरह ही इस स्टॉक में आपको जो है अप्स एंड डाउन देखने को मिले हैं। बहुत ही रेंज बाउंड काम होता दिखा है आफ्टर द जुलाई मंथ। लेकिन ओवरऑल इसका ट्रेंड बहुत ही पॉजिटिव है। 59 परसेंट के बढ़िया रिटर्न्स देखने को मिलेंगे। यदि वन ईयर का पैटर्न देखें तो यहाँ पे भी बहुत ही शानदार मोमेंटम इस स्टॉक में देखने को मिल जाएगा। और लास्ट वन ईयर में इसने अपने इन्वेस्टर्स को 83.17 परसेंट के बढ़िया रिटर्न्स दे दिए हैं। बहुत ही बढ़िया रिटर्न्स इसने अपने इन्वेस्टर्स को दे दिए हैं। लेकिन आप देख सकते हो पहले इसमें कुछ टाइम के लिए कंसोलिडेशन चलती है, फिर इसमें सडनली अप ट्रेंड आता है, फिर इसमें आपको जो है वो कंसोलिडेशन देखने को मिलती है। लेकिन अब इस स्टॉक में जैसे कि हमने फाइव डे और वन मंथ का चार्ट पैटर्न देखा है, उसमें आपको बहुत ही बढ़िया ट्रेंड रिवर्सल देखने को मिला है। और यदि stock market सपोर्ट करती है इसको तो आने वाले टाइम में और भी बढ़िया मोमेंटम आपको देखने को मिल सकता है। तो फाइव ईयर का डाटा देखें तो यहाँ पे 136 परसेंट के मल्टी बैगर रिटर्न्स देखने को मिलेंगे। लेकिन ऐसा नहीं है कि इसने लीनियरली रिटर्न्स बना के दिए हैं। पहले इसमें पॉजिटिव मोमेंटम है, फिर इसमें कंसोलिडेशन चलती है कुछ टाइम के लिए, फिर इसमें आपको पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिलता है। लेकिन यदि ओवरऑल कोई कंपनी जो लॉन्ग टर्म में अच्छे रिटर्न्स देती है तो इसका मतलब है कि उसकी कंपनी की परफॉर्मेंस अच्छी है, उसकी नंबर्स भी अच्छे हैं। तो इसका डिटेल एनालिसिस हम आगे करेंगे, लेकिन इसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखें तो यहाँ पे भी आपको सेम रिटर्न्स देखने को मिलेंगे। थर्टी ये जो स्टॉक है ये 2017 अप्रैल में लिस्ट हुआ था, तो उस टाइम इसकी जो वैल्यू थी वो 31.25 की थी और अब ये जो स्टॉक है 75 रुपीज़ पे ट्रेड कर रहा है। तो नियरली आप देख सकते हो डबल से भी ज़्यादा इसने अपने इन्वेस्टर्स को रिटर्न्स दे दिए हैं in the last three to four years. तो आइए आगे बढ़ते हैं, इसके कुछ डिटेल और चेक कर लेते हैं। तो यदि इस कंपनी के डिटेल चेक करें तो ये जो कंपनी है दिस इज़ पेरेंट्स ऑर्गेनाइजेशन है जो इस कंपनी की, that is G S R products and subsidiary इसकी है L R research laboratories private limited. तो ये जो कंपनी है 93 में शुरू हुई थी, इंडिया में इसके हेडक्वार्टर है, नंबर ऑफ एम्प्लॉयज़ इसके जो है 1204 के हैं। और आइए इसके जो है डिटेल फंडामेंटल एक बार चेक कर लेते हैं कि इस कंपनी के फंडामेंटल्स क्या कहते हैं, इसकी ग्रोथ पैटर्न किस तरह का निकल कर आ रहा है। क्योंकि किसी भी कंपनी की जो स्टॉक की प्राइस होती है वो उस कंपनी की फाइनेंशियल परफॉर्मेंस के साथ लिंक होती है। तो सबसे पहले यदि इसका बिजनेस देखें तो ये जो कंपनी है पेस्टिसाइड्स एंड एग्रोकेमिकल्स में काम करती है, that is N A C L industries limited. तो इसका नाम आपने देख लिया है, this is the N A C L industries limited and ये जो कंपनी है पेस्टिसाइड्स एंड एग्रोकेमिकल सेक्टर में काम करती है। तो अब हम इसके फंडामेंटल चेक करेंगे। सबसे पहले इसकी जो सबसे बड़ी स्ट्रेंथ देखें तो this is a company with high T T M E P S growth. तो इसकी जो अर्निंग पर शेयर की ग्रोथ है that is very very high. तो ये इसकी सबसे बड़ी जो है स्ट्रेंथ देखने को मिल रही है।
तो आइए आगे यदि इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन देखें तो that is nearly 1450 crore और इसकी जो T D M E P S है that is three point thirty. T D M P E ratio देखें तो 22.23 की है। सेक्टर की पी ई रेशो देखें तो वो 57.48 की देखने को मिल रही है। तो सेक्टर के कंपैरेटिवली ये जो स्टॉक है बहुत ही लो वैल्यूएशन पे आपको मिलेगा। प्राइस टू बुक रेशो भी 3.46 की है। डिविडेंड यील्ड इसका 0.55% का निकल कर आ रहा है। तो आइए आगे बढ़ते हैं, इसके कुछ और टेक्निकल पैरामीटर स्टडी कर लेते हैं। सबसे पहले इसके रेजिस्टेंस लेवल देख लेते हैं। तो तीन रेजिस्टेंस लेवल हमारे पास देखने को मिल रहे हैं। 74.62 का है, दूसरा 75.88 का रेजिस्टेंस लेवल है इसका, तीसरा इस स्टॉक का जो रेजिस्टेंस लेवल है 77 का निकल कर आ रहा है। और सपोर्ट लेवल देखें तो 72 के अराउंड है, 70 के अराउंड है एंड तीसरा जो सपोर्ट लेवल है वो 69.72 का निकल कर आ रहा है। तो परफॉर्मेंस हम हमने आपको इसकी बता दी है। लास्ट वन वीक से लेके थ्री ईयर तक इस कंपनी की जो परफॉर्मेंस है बहुत ही शानदार है, बहुत ही बढ़िया है। जैसे जैसे आप इसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करते जा रहे हो वैसे वैसे इसके जो रिटर्न्स है वो भी आपको इंक्रीज होते दिख रहे हैं। तो बहुत ही पॉजिटिव ट्रेंड देखने को मिल रहा है। यदि इसके वॉल्यूम का एनालिसिस देखें तो कल के दिन दैट इज़ फ्राइडे इस स्टॉक में वन लाख का वॉल्यूम था, सिक्सटी सेवन की का डिलीवरी थी, तो नियरली सिक्सटी थ्री परसेंट के अराउंड डिलीवरी उठाई गई है। थर्सडे को भी 63% की डिलीवरी उठाई गई है। वन वीक का एवरेज देखें तो वो भी 68% का डिलीवरी डाटा शो कर रहा है। वन मंथ का एवरेज देखें तो 69% के अराउंड डिलीवरी का डाटा देखने को मिल रहा है। तो इन ओवरऑल इसका जो डिलीवरी का डाटा बहुत ही पॉजिटिव है, बहुत ही बुलिश है। तो आने वाले टाइम में ये जो स्टॉक है आपको और भी बढ़िया ब्रेकआउट शो कर सकता है, क्योंकि इसमें बहुत ही बढ़िया जो है आपको आ, देखने को मिल रही है, पॉजिटिव मोमेंटम देखने को मिल रहा है, बहुत ही बढ़िया बाइंग देखने को मिल रही है, अकमुलेशन देखने को मिल रही है। तो आइए इसकी जरिए लेटेस्ट न्यूज़ चेक करें। The NACL industry share price is in focus after the termination of contract manufacturing agreement with the UPL। अब इस कंपनी के जैसे आपको पता है कि कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग एग्रीमेंट खत्म हो गया है विद द यूपीएल, तो इसलिए जो NACL स्टॉक है उस पर अब फोकस जो है वो देखने को मिल रहा है। तो आइए इसके जो फाइनेंशियल डिटेल है वो हम चेक कर लेते हैं। पहले लॉन्ग टर्म का डाटा हम चेक कर लेते हैं। तो लॉन्ग टर्म की ग्रोथ हिस्ट्री चेक करें तो आप देख सकते हो 17 से लेके और 21 तक इस कंपनी के रेवेन्यू में शानदार परफॉर्मेंस देखने को मिल रही है, कंटिन्यूसली जो है इंक्रीज देखने को मिल रहा है। तो 2017 में इसका रेवेन्यू 734 करोड़ था, 21 में ये बढ़ के 1191 करोड़ हो गया है। तो आइए इसका नेट प्रॉफिट का लॉन्ग टर्म का डाटा देख लेते हैं। तो यहाँ पे भी आपको पॉजिटिव ट्रेंड देखने को मिलेगा और आप देख सकते हो 17 में इसका नेट प्रॉफिट था 31 करोड़ और 21 में ये बढ़ के 50 करोड़ हो गया है। बहुत ही बढ़िया पॉजिटिव ग्रोथ देखने को मिल रही है फाइव इयर्स में और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी आपको बढ़िया ग्रोथ देखने को मिल जाएगी। तो इसके फाइनेंशियल्स बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, बहुत ही बढ़िया देखने को मिल रहे हैं। यदि क्वार्टरली डाटा देखें तो यहाँ पे भी आपके रेवेन्यू में अच्छी ग्रोथ देखने को मिली है। सितंबर 20 में इसका जो रेवेन्यू था 330 44 करोड़ था, सितंबर 21 में बढ़ के 442 करोड़ हो गया है। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी ग्रोथ देखने को मिल रही है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी इस कंपनी के रेवेन्यू में अच्छी ग्रोथ देखने को मिली है। नेट प्रॉफिट का डाटा देखें तो यहाँ पे भी बहुत ही शानदार ग्रोथ देखने को मिल रही है। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी ग्रोथ देखने को मिल रही है और सिक्वेंशियल बेसिस पे भी इस कंपनी के नेट प्रॉफिट में बहुत ही शानदार ग्रोथ जो है आपको देखने को मिलेगी। तो इसके फाइनेंशियल्स बहुत ही पॉजिटिव, बहुत ही स्ट्रॉन्ग, बहुत ही हेल्दी निकल कर आ रहे हैं। यदि इसका शेयर होल्डिंग का पैटर्न देखें तो प्रमोटर्स, एफ आई आईज और पब्लिक जो है तीन मेन इसमें स्टेक होल्डर्स हैं। प्रमोटर के पास 64% के नियर स्टेक है, एफ आई आईज के पास नियरली 2% का स्टेक है, पब्लिक के पास जो है वो 33.86% का स्टेक देखने को मिल रहा है। डी आई आई का स्टेक इस स्टॉक में नील है। तो यदि प्रमोटर की होल्डिंग देखें तो इस स्टॉक में आपको इंक्रीजिंग ट्रेंड शो कर रही है। सितंबर 20 में आप देख सकते हो जो प्रमोटर्स थे they were holding nearly 63% stake और सितंबर 21 में ये बढ़ के 64.16% हो गई है। लेकिन यदि प्लेज्ड शेयर्स देखें तो वो इस कंपनी के अब जीरो हो गए हैं। पहले 38.37% थे, बहुत ही बड़ी परसेंटेज इस प्रमोटर्स के शेयर की प्लेज्ड थी, लेकिन अब जो है वो नील हो गए हैं, जीरो हो गए हैं। तो ये एक बहुत ही बढ़िया पॉजिटिव ट्रेंड है। और आप देख सकते हो एफ आई आईज में ने भी इस कंपनी में अपना स्टेक जो है वो राइज किया हुआ है इन द सितंबर 21 क्वार्टर। तो इसके फंडामेंटल्स देखें तो आप देख सकते हो T T M P E ratio जो है वो आपको 22.23 की दिखेगी, आप देख सकते हो। और प्राइस टू बुक रेशो जो है वो 3.46 की है। आर ओ ई परसेंटेज भी 12.18 की दिख रही है। That is also very very decent. तो इसकी वैल्यू जो है डिफरेंट पैरामीटर्स की बहुत ही डिसेंट दिख रही है as compare to the other industry peers. तो one year performance is also good and debt to equity ratio is also nearly 0.44%। तो बहुत ही बढ़िया इसके फंडामेंटल्स निकल कर आ रहे हैं। फंडामेंटल्स इसके बहुत ही डिसेंट है। तो ये जो स्टॉक है फाइनेंशियल भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग दिखा रहा है और टेक्निकल्स के भी इसके आजकल बुलिश दिख रहे हैं और इस कंपनी के fundamentals are also very very decent. तो आने वाले टाइम में ये जो स्टॉक है आपको बहुत ही बड़ी ब्रेकआउट जो है वो शो कर सकता है। अभी इसका जो है टा, टारगेट पहला जो होगा शॉर्ट टर्म का 80 आप लेके चल सकते हो, क्योंकि यही इसका रेजिस्टेंस लेवल है। तो पहले यदि ये जो इसको ब्रेक करेगा तो फिर आप नेक्स्ट वन ईयर का इसका जो टारगेट है वो 100 लेके चल सकते हो। So thanks again, we will meet you with a new video, new investment idea. यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें।